हाय दोस्तों, आज का वीडियो है इनके बारे में। ये है Black Soldier Fly. नाम काफ़ी हेरोइक है, राइट? पर जब ये मेरी खाद में आए कुछ दिन पहले, तो क्योंकि ये पूरे पलटन के साथ आए थे, तो इसीलिए मुझे इनको देख के बहुत टेंशन हुआ। और मैं तो यहाँ तक सोचने लग गई कि शायद अब मुझे खाद बनाना बंद कर देना चाहिए। पर क्योंकि मेरे लिए ये निर्णय लेना बहुत मुश्किल था, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं कुछ शोध करूँ, कुछ research करूँ। और उसी के आधार पे मुझे एक चीज़ पता चली जिसके लिए मैं बहुत खुश हूँ कि ये जो जीव हैं, ये Black Soldier Fly या BSF और उनके जो larvae हैं BSFL, वो हमारे यानी ह्यूमन बीइंग्स के लिए नुकसानदायक नहीं है। पर दो और सवाल हैं इस वीडियो में आपके सामने जिनका उत्तर पेश होगा। तो अगर आपको भी सरल भाषा में इनके बारे में कुछ और बातें जाननी है तो बस देखते रहिए यही वीडियो। जी हाँ, तो आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं हर्मीशिया इल्यूसेंस के बारे में। घबराइए मत, ये साइंटिफिक नेम है उसी Black Soldier Fly का। पर इसके अलावा कुछ भी टेक्निकल नहीं होगा क्योंकि तीन मुख्य सवाल हैं और तीन पार्ट्स हैं इस वीडियो के। पार्ट वन में हम यही बात करेंगे कि क्या ये हमारे लिए नुकसानदायक हैं, नहीं, आंसर ये है, और उसी चीज़ को हम आगे बात करते हैं अब। तो BSF जो है वो यानी कि जो फ्लाई है, फ्लाई में कोई भी माउथ पार्ट्स ऐसे नहीं होते कि वो बाइट करें या स्टिंग करें। और दूसरा, ये कोई आ, बीमारियों को फैलाने वाला फ्लाई नहीं है। ये आधारित है उन विश्वसनीय सूत्रों पर जिसके लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगी, जो आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं BSFL की। तो ये महाशय का काम एक ही है और वो है खाना। तो ये खाते हैं क्या? हमारे कचरे को। कोई भी जैविक पदार्थ इनका खाना बन सकता है और इस तरीके से ये हमारे कचरे को अपने अंदर असिमिलेट करते हैं। और जो इनकी बॉडी कास्टिंग होती है जिसे कहते हैं फ्रास, तो वो भी हमारे खाद की उर्वरकता बढ़ाती ही है। तो अब आप बताइए, अगर कोई जीव हमारे कचरे को खा रहा है, धीरे-धीरे उसको उस सरल रूप में ला रहा है कि जो हमारे फ्रेंडली एरोबिक बैक्टीरिया हैं अब उस पे काम कर सकें और उसको अच्छी सी खाद बना सकें, ये जीव हमारे दुश्मन हुए या दोस्त?
ज़रूर कमेंट में बताइए मुझे। और जल्दी से अब हम बढ़ते हैं पार्ट दो में, जिसमें हम दूसरे प्रश्न पे बात करेंगे कि ठीक है, मान लिया कि ये BSF और BSFL हमारे दुश्मन नहीं हैं, पर ये दिखते अच्छे नहीं हैं, तो हमें अपने घर में इनको घूमते हुए देखना अच्छा नहीं लगता, माना मैंने। तो अब हम क्या करें? तो देखिए, उसके तीन मुख्य तरीके जो मैंने पढ़ के और फिर अप्लाई करे हैं। पहला तरीका यह है कि जो हमारा compost bin है उसमें हम ग्रीन्स को कम करें और ब्राउन्स को बढ़ा दें। ग्रीन्स और ब्राउन्स क्या होते हैं? अगर आप खाद बनाते हैं आपको पता है, पर अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मेरा एक वीडियो भी है जिसका लिंक आपको इधर मिल जाएगा। इसमें ग्रीन्स मतलब यानी जो हमारा किचन से निकला हुआ कचरा है, जो अक्सर नाइट्रोजन से भरा हुआ होता है, और ब्राउन्स मतलब जो कार्बन से भरा सूखा जैविक चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपका श्रेडेड पेपर हो गया, कार्डबोर्ड हो गया, कोकोपीट हो गया, या पुराना बना हुआ खाद हो गया, या मिट्टी ही हो गई। तो अगर आप ये संतुलन को ऐसे बदल देंगे, यानी कि ग्रीन्स कम और ब्राउन्स ज़्यादा, तो इनको ये अच्छा नहीं लगेगा और वो कम हो जाएगी इनकी जो जनसंख्या है। दूसरी बात ये कि आप अपने जो compost bin है उसमें थोड़ा सा नींबू नींबू डाल दें, उसको मिला दें, क्योंकि इनको नींबू अच्छा नहीं लगता। तीसरा आप कर सकते हैं, अगर ये आपके compost bin से बाहर निकल रहे हैं तो आप एक खाई बना दीजिए अपने compost bin के चारों ओर। तो मतलब ये है, जिसे मोट भी कहते हैं इंग्लिश में, यानी कि आपने इनके लिए बाहर निकलना मुश्किल कर दिया है। तो मेरे केस में मुझे डर ज़्यादा था तो मैंने खाई बड़ी बना दी। आ, आप उस खाई में पानी भर सकते हैं जी। तो ये तीन तरीके हैं कि कैसे हम इनकी जो जनसंख्या है उसको आ, कम रखें और आ, इनको बाहर भटकने ना दें। तो अब तीसरा सवाल ये आप पूछ सकते हैं कि आपको अगर ये चाहिए ही नहीं जीव अपने compost bin में तो उसके लिए क्या करें? बिल्कुल सही, क्योंकि पिछले डेढ़ साल में तो ये नहीं आए थे मेरे बिन में। तो इस बार मैंने कुछ जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं उनको नहीं फॉलो किया, जिसकी वजह से ये स्थिति आई कि मुझे परेशानी हुई। और फिर अच्छी बात यह है कि मैं आपके सामने इस सब के बारे में बात कर रही हूँ। तो वो बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या हैं? बहुत सिंपल है। पहली बात ये कि जो अपनी खाद है, और यहाँ हम एरोबिक खाद बनाने को कह रहे हैं, तो कवर करके रखें।
तो बाहर से भी वो कवर्ड हो, अंदर से भी जो आप जब भी किचन का कचरा डालें तो उसके ऊपर ब्राउन्स की एक अच्छी लेयर हमेशा रखें, जिससे कि जो ये बाहरी फ्लाइज़ हैं ये आपके कचरे की तरफ आकर्षित ना हो। दूसरा, आपको अपने compost bin का माहौल जो है वो अच्छा बना के रखना पड़ेगा और उसको बनाना अच्छा मुश्किल नहीं है। हफ्ते दस दिन में एक बार उसको अच्छे से घुमा देना है ताकि हवा का प्रवाह हो जाए और बैक्टीरिया अपना काम अच्छे से कर सके। और दूसरा पॉइंट ये है कि नमी आपको रखनी तो है पर इतनी ज़्यादा नहीं कि ये लार्वी जो हैं ये पनप पाएँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको ब्राउन्स बढ़ाने पड़ेंगे जब भी नमी ज़्यादा हो आपके compost bin में। और तीसरा पॉइंट क्या है? तीसरा पॉइंट ये कि आप पके हुए खाने को कम से कम डालिए अपने compost bin में। अगर डाल रहे हैं तो ज़्यादा ध्यान रखिए मॉइस्चर का, हवा का। compost को अच्छा बनाने वाले उसमें चीज़ें डालनी होंगी, जैसे डेली डंप वेंडर्स जो हैं वो रीमिक्स पाउडर देते हैं, या फिर आप compost एक्सेलरेटर डाल सकते हैं, या फिर आप पुरानी खाद डाल सकते हैं, और या फिर आप दही डाल सकते हैं। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा, तो ये सब चीज़ें करेंगे तो आपका compost जल्दी बन जाएगा, ना आपको इनकी ज़रूरत होगी और ना ये आएंगे आपके खाद में। तो अगर आपको आज के वीडियो से ये थोड़ा सा भी आश्वासन मिला कि इनका आना आपका खाद बनाने के प्रक्रिया को बंद करना मतलब नहीं है, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए इस चैनल को, ताकि मैं आगे भी अपने खाद बनाने की दिक्कतों और उनके सॉल्यूशंस को आपके सामने ला सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Go green to get green. Next video तक अपना ध्यान रखिए। बाय।
इसके अंदर देखना है। तो ये देखिए मैंने BSF का पोस्ट है वो अब नहीं है इसमें से। तो ये देखिए अभी तो मैं इसमें करेंगे।